दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं Your Online Partner. NIOS से जितने शिक्षक d.el.ed कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पे एक अच्छी और एक बुरी खबर आई है। तो चलिए जानते हैं वो दोनों खबर क्या है और उससे किन किन लोगों को क्या क्या इम्पैक्ट यहाँ पे होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप NIOS के यहाँ पे वेबसाइट पे जाएंगे तो उसके बाद जो टीचर लॉगिन है, शिक्षक का जो लॉगिन पोर्टल है, उसे जब आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो उसमें आपको यहाँ पे दो नया लिंक जुड़ गया है। पहला लिंक है कि list of cancelled reference number and money refunded request received from teacher, click here for list. तो मतलब ऐसे शिक्षक, ये अच्छी खबर है कि ऐसे शिक्षक जिन्होंने कैंसिल करने के लिए अपना NIOS रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए, d.el.ed का रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए रिक्वेस्ट किया था, उनका कैंसिलेशन हो गया है और उनको पैसा भी वापस हो गया है। तो ये लिस्ट यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक आपको यही मिल जाएगा। तो जितने शिक्षकों ने अपना रजिस्ट्रेशन कैंसिल करने के लिए आवेदन दिया था उनका कैंसिलेशन हो चुका है और वो पूरे पूरी लिस्ट जो है यहाँ पे आ चुकी है। तो टोटल अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो टोटल छः हजार उनासी, तो छः हजार उनासी शिक्षक यहाँ पे हैं जिनका की रजिस्ट्रेशन, जिन्होंने कैंसिलेशन के लिए रिक्वेस्ट किया था उनका कैंसिल हो गया है। तो आप यहाँ पे अपने नाम, फादर्स नेम, इनरोलमेंट नंबर और रेफरेंस नंबर, ये चार कॉलम है, तो इसमें से आप चूज कर सकते हैं और अपना देख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं कि अगर आपने कैंसिलेशन के लिए रिक्वेस्ट किया था तो आपका कैंसिलेशन हुआ या नहीं। अगर आपका कैंसिलेशन इस लिस्ट में नाम है तो जरूर ही आपको आपका मनी भी रिफंड हो गया होगा। तो ये तो हो गई अच्छी खबर। और दूसरी जो बुरी खबर है वो है कि ऐसे शिक्षक जिनका कि प्रिंसिपल वेरिफिकेशन नहीं हो पाया था उनका रजिस्ट्रेशन NIOS के द्वारा खुद ब खुद कैंसिल कर दिया गया है और उनको जो है उन्होंने जो भी मनी दिया था चार हजार पाँच सौ रुपया, वो उनका रिफंड कर दिया जाएगा। तो लेकिन यहाँ पे प्रिंसिपल वेरिफिकेशन जिन कारणों से किन्हीं शिक्षकों का नहीं हुआ था तो उनका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया है। और दोस्तों ये शिक्षकों की लिस्ट करीबन चौंतीस से पैंतीस हजार है, तो चौंतीस से पैंतीस हजार शिक्षकों का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ है। तो ये लिस्ट है जो आप वीडियो देख रहे हैं उसके डिस्क्रिप्शन में दूसरा लिंक जो होगा ये उसी शिक्षकों की लिस्ट है जहां जिनका की रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कैंसिल हुआ है प्रिंसिपल वेरिफिकेशन ना होने के कारण। तो इनका भी कहा जा रहा है कि इनका पैसा वापस कर दिया जाएगा। हालांकि जिन लोगों ने कैंसिलेशन के लिए रिक्वेस्ट किया था उनका कैंसिल हो गया, पैसा रिफंड हो गया, और जिन लोगों का यहाँ पे NIOS ने खुद कैंसिल किया है क्योंकि उन्होंने वेरिफिकेशन नहीं करवाया था प्रिंसिपल से, तो उनका मनी रिफंड अभी धीरे-धीरे कुछ दिनों में यहाँ पे किया जाएगा। तो यहाँ पे पूरी लिस्ट यहाँ पे है दोस्तों, आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी लिस्ट है।
शिक्षकों की, जिनका कि यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है कैंसिल किया गया है। तो आप अपने नाम से और रेफरेंस नंबर से यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं अगर आपका यहाँ पे कैंसिल हुआ है या नहीं हुआ है। तो दोस्तों यही दोनों खबर है। यहाँ पे जो एक अच्छी खबर है वो यही थी कि जो लोग कैंसिलेशन के लिए रिक्वेस्ट किए थे उनका कैंसिल हो गया, और बुरी खबर ये थी कि जो लोग यहाँ पे ऐसे शिक्षक जिनका कि प्रिंसिपल वेरिफिकेशन किसी कारणवश, चाहे वो टेक्निकल कारण से हो, चाहे प्रिंसिपल जो है समय पे वेरिफिकेशन नहीं कर पाए, उस वजह से जिनका जो तैंतीस चौंतीस पैंतीस हज़ार के करीबन शिक्षक हैं जिनका कि नहीं हो पाया था, उनका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कैंसिल हो गया है। तो थोड़ा सा यहाँ पे उनको मायूस होने की बात है, क्योंकि अब आगे यहाँ पे आगे d.el.ed करने की कोई चांस NIOS के द्वारा कोई आगे नहीं है। तो लेकिन दोस्तों अगर कोई आगे अपडेट आएगा तो हम आप लोगों को जरूर बताएंगे, और बने रहिए आप हमारे साथ दोस्तों। अगर आप हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं और आप ऑलरेडी सब्सक्राइब किए हुए हैं हमारे चैनल को, तो दोस्तों बगल में एक बेल आइकन होगा, वो देख लें आपने दबाया है या नहीं दबाया है। अगर नहीं दबाए होंगे तो आपको आगे की वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, तो वो एक बार चेक कर लें। और जिन्होंने जो हमारे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर उनको यूजफुल लगता है हमारा चैनल तो। और अगर दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो जरूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए जरूर वीडियोज़ को, ताकि सब लोगों तक ये सब इन्फॉर्मेशन पहुंचे। कोई सुझाव या सलाह है तो जरूर आप कमेंट करिए। मिलेंगे नए वीडियो में, दीजिए इजाज़त, बाय बाय, जय हिंद।